हेलो फ्रेंड, आज मैं आप लोगों को एक बहुत महत्वपूर्ण सूचना देने जा रहा हूँ। जैसा कि bihar pharmacist पंद्रह सौ उनचालीस पदों की नियुक्ति आई थी, जिसका प्रक्रिया जो फॉर्म भरा था उसका कंप्लीट हो गया था, उसका काउंसलिंग का डेट आने वाला था। बट क्या हुआ कि जैसे कि आप लोगों को आज एक नोटिफिकेशन आया है, किसी ने उसके खिलाफ अगेंस्ट एक पत्र लिखा हुआ है और बिहार टेक्निकल सर्विस के द्वारा उसको वो लोग बोला जा रहा है कि उनके द्वारा मानना है कि इसका एग्ज़ाम होना चाहिए। पंद्रह सौ उनचालीस जो पदों पे वैकेंसी आई है उसका एग्ज़ाम लेना चाहिए। जैसे कि बहुत लोगों का कहना है, जैसे इसी पे एक जो डॉक्टर रचेंद्र रा, राकेश चंद्र सहाय वर्मा जी हैं, जो निदेशक प्रमुख हैं रोग नियंत्रण लोक स्वास्थ्य पैरामेडिकल स्वास्थ्य सेवाएं बिहार पटना का, तो उन्होंने मेल किया है। देखिए क्या क्या मेल किया है, वो btsc को भेजा है। जैसे लिखा हुआ है, सेवा में सचिव बिहार तकनीकी सेवा आयोग बिहार पटना, दिनांक उन्नीस नौ दो हज़ार तेईस। इसका विषय है कि तकनीकी पद pharmacist के लिए लिखित परीक्षा के द्वारा नियुक्ति की प्रक्रिया किए जाने के संबंध में सामान्य प्रशासन विभाग बिहार पटना का पत्रांक इतना है, आप देख लीजिएगा। निर्देशानुसार उपयुक्त विषय के संबंध में कहना है कि सामान्य प्रशासन बिहार पटना के प्रशासनिक पत्र द्वारा बिहार तकनीकी सेवा आयोग की अनुसूची में शामिल वैसे तकनीकी पद जिनका चयन का आधार कॉलेज या विश्वविद्यालय की हर परीक्षाओं क्वालिफिकेशन एग्जाम में प्राप्तांक अंक का प्रतिशत है, उन सभी तकनीकी पदों पर चयन आयोग के स्तर पर परीक्षा अथवा परीक्षा सहित साक्षात्कार के द्वारा नियुक्त करने का नए सिरे से प्रवाद प्रावधान करने का अनुरोध किया गया है। बिहार तकनीकी सेवा आयोग द्वारा pharmacist के पदों पर नियुक्त नियमित नियुक्ति हेतु विज्ञापन संख्या पाँच दो हज़ार तेईस प्रकाशित किया गया है, जिसमें bihar pharmacist के स्वर्ग नियमावली के आलोक में प्राप्तांक के अनुभव एवं देय अंकों की गणना के आधार पर नियुक्ति प्रक्रिया संपन्न किए जाने का प्रावधान निहित है। उल्लेखनीय है कि प्रशासनिक पत्र के आलोक में bihar pharmacist स्वर्ग नियमावली के उपेक्षित संशोधन लिखित परीक्षा के माध्यम से चयन नियुक्ति प्रक्रियाधीन है। वर्णित pharmacist के पदों की नियुक्ति हेतु प्रकाशित विज्ञापन संख्या पाँच तेईस को अगले निर्देश तक तत्काल स्थगित रखने के कृपया किया जाए। यानी कि बोल दिया गया है कि अब इसका जो है एग्ज़ाम लेकर जो काउंसलिंग का डेट है उसे अभी नहीं किया जाए, इसे एग्ज़ाम के द्वारा ही रिजल्ट घोषित किया जाए। आप लोगों का क्या विचार है, लोग बताइए कि एग्ज़ाम देना सही है या ऐसे ही नंबर बेस पे ही सही है। हमारी वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तब तक के लिए शुक्रिया, आपका दिन मंगलमय हो।